ये एक क्वेश्चन है, वन का स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में नाइन प्लस टू का square minus one plus fifteen plus three one by two. तो देखिए हम एक एक चीज़ सॉल्व करेंगे। सबसे पहले वन का स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर होता है वन, नाइन प्लस टू का स्क्वायर तो नाइन प्लस टू का स्क्वायर होता है फोर, तो ये फोर, माइनस वन की जगह माइनस वन प्लस फिफ्टीन की जगह फिफ्टीन, और ये जो थ्री वन बाई टू था ये मिक्स्ड Fraction था, इसको हम बना लेंगे सिंपल Fraction. कैसे होगा, थ्री और टू मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो वो क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा और वन ऐड हो जाएगा और डिवाइड में टू, तो ये ऐसे सेवन बाई टू आया। वन नाइन प्लस फोर हो जाएगा थर्टीन, माइनस वन की जगह माइनस वन, फिफ्टीन की जगह फिफ्टीन, सेवन बाई टू की जगह सेवन बाई टू। अब हम क्या करेंगे, LCM ले लेंगे पूरे का, तो पूरे का नीचे LCM क्या आएगा, टू आएगा। तो टू आएगा, इसका मतलब क्या है, ये टू इस वन से मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। थर्टीन से ये टू मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। माइनस वन से टू मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। फिफ्टीन से टू मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा, प्लस का थर्टी हो जाएगा। और सेवन तो एज it is रहेगा क्योंकि सेवन के नीचे पहले ही टू था। तो ये पूरे का LCM आ गया। अब प्लस माइनस कर लेंगे, पहले सारे प्लस वाले जोड़ लेंगे हम। ट्वेंटी सिक्स में टू जोड़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में ये प्लस का थर्टी जोड़ा तो हो गया हमारा फिफ्टी एट, फिफ्टी एट में सेवन जोड़ा तो हमारा हो गया सिक्सटी फाइव। तो सिक्सटी फाइव में से ये टू माइनस आ गया और डिवाइड में टू चल रहा है, डिवाइड में क्या चल रहा है, टू चल रहा है। तो सिक्सटी फाइव में से टू जब माइनस हो गया तो क्या बच गया, सिक्सटी थ्री बच गया, sixty three divide by two. और अब ये sixty three divide by two जो है ये सिंपल Fraction, इसको मिक्स Fraction में निकालेंगे तो सिक्सटी थ्री को हम टू से डिवाइड करेंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स, माइनस करते ज़ीरो बच जाएगा, ये थ्री कैरी करेंगे, थ्री जाता है क्या, नहीं जाता, तो टू वन जा टू, तो कितना बच जाएगा, वन बच जाएगा। तो मिक्स Fraction क्या बनेगा, जिससे डिवाइड करा वो डिनोमिनेटर में, जो रिमाइंडर बचा, रिमाइंडर क्या बचा यहाँ वन बचा वो यहाँ, और जो क्वेश्चन आया मतलब जितनी बार हम इसको डिवाइड कर पाए वो यहाँ, तो थर्टी वन वन बाई टू ये हमारा इसका मिक्स Fraction बन गया थर्टी वन वन बाई टू, और ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। Thank you very much.